नमस्कार, आप देख रहे हैं Superfast Future और आज एक नैरो रेंज में बने हुए हैं, लेकिन उसमें भी वोलेटिलिटी बहुत स्ट्रांग है। निचले स्तर से कुछ रिकवर जरूर कर गए, फिलहाल चार अंकों के आसपास की बढ़त है। एट फाइव सेवन नाइन के लेवल पे Nifty, Sensex sixty seven points up. Nifty bank आज ज्यादातर कंपोनेंट्स लाल निशान में दिखाई देंगे आपको, खासतौर से पी एस यू रिलेटेड, क्योंकि बैंक ऑफ बड़ौदा ने डिसअपॉइंट किया है। एन पी एस और ग्रॉस एन पी एस front पे उसका असर है। स्टॉक प्राइस आठ नौ परसेंट नीचे है। Mid Cap और Small Cap स्टॉक्स बहुत काउंटर स्पेसिफिक अप्रोच है आज ट्रेडर्स की। लेकिन फटाफट से कुछ आंकड़े देखते हैं। इनफैक्ट आज जो फ्यूचर्स और ऑप्शंस के समीकरण बन रहे हैं, सबसे पहले Nifty फ्यूचर्स ओपन इंटरेस्ट के लिहाज से लगभग सात लाख शेयर्स, स्ट्रॉन्ग एडिशन, ढाई परसेंट के आसपास का, छियासी सौ के ऊपर टिकने की कहीं ना कहीं कोशिश हो रही है। देखते हैं ये लेवल आज टिक पाता है कि नहीं, लेकिन निचले स्तरों से एक पुल बैक विजिबल था। लेकिन कुछ अगर आंकड़े देखें जो Nifty छियासी सौ की कॉल पचास सतासी सौ अट्ठासी सौ, आज सभी में ही ओपन इंटरेस्ट में बढ़त देखने को मिल रही है, यानी कि ट्रेडर्स ऊपरी स्तरों पर अभी भी हो सकता है कि राइट पोजीशन ज़्यादा करते हुए नजर आए। ऊपर से इंपॉर्टेंट ये है कि आज किसी भी लिहाज से पचासी सौ की पुट का ओपन इंटरेस्ट कम नहीं हुआ, जिसके कारण कहीं बाजार को सपोर्ट मिलता हुआ नजर आया। कुछ Nifty गेनर्स में Idea Cellular, Eicher Motors, Lupin और रिलायंस इंडस्ट्रीज जैसे स्टॉक्स शामिल हैं। इन स्टॉक्स पे तेजी देखने को मिली और टाटा ग्रुप समूह में टाटा पावर, टी सी एस जैसे स्टॉक्स ने संभालने की कोशिश की। गिरावट है बैंक ऑफ बड़ौदा, Grasim और जी एंटरटेनमेंट, ये कुछ ऐसे स्टॉक्स जहां पर ऊपरी स्तर पर दबाव बना। सन फार्मा नतीजे कल हैं, उससे पहले दबाव में M and M में गिरावट देखने को मिली, ढाई परसेंट, ये कमजोर है। गेनर्स में Page Industries, Britannia, Ajanta Pharma, Tata Communication और India सीमेंट जैसे स्टॉक्स शामिल हैं। हिमांशु शर्मा जी मेरे साथ जुड़े ट्रस्ट लाइन से। हिमांशु जी नमस्कार, स्वागत है आपका। सब पुल बैक जरूर हुआ, पचासी अस्सी के लेवल पे कामकाज कर रहे हैं, लेकिन छियासी सौ को रिकॉन कर नहीं कर पा रहे हैं। क्या मानते हैं यहाँ से क्या तेजी बढ़ेगी या फिर फिर से ऊपरी स्तर पर दबाव?
रजी नमस्कार। रजी, अगर हम डेली चार्ट पे देखें तो मार्च की सीरीज़ के लास्ट से हमने अभी तक एक अप ट्रेंड में Nifty मूव कर रहा है और अभी जैसे हमने पिछले दो ट्रेडिंग सेशन की अगर हम बात करें तो हमने Nifty में थोड़ी गिरावट देखने को मिली है, बट फॉर एक हेल्दी रन के लिए हमें थोड़ा बहुत करेक्शन Nifty में आना चाहिए। तो मेरा नज़रिया uh, Nifty पे Buy का ही रहेगा क्योंकि एक क्रूशियल सपोर्ट जोन भी है एट फाइव फोर जीरो के रेंज में, तो मैं एट फाइव एट जीरो के रेंज में Nifty स्पॉट अगर आए तो Buy करके चलें। एट सिक्स फोर जीरो का टारगेट रहेगा और एट फाइव फोर जीरो का एक स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस लगाएं।
राइट, इस बैंकिंग स्टॉक्स पे व्यू बताएं सर, आज जिस तरीके की बिकवाली विजिबल हुई, बैंक ऑफ बड़ौदा पे व्यू क्या है? आठ परसेंट के आसपास की गिरावट अभी देखने को मिल रही है। क्या ये स्टॉक यहाँ से और टूट सकता है जिस तरह की कैंडल चार्ट स्ट्रक्चर आज डेवलप हुआ बैंक ऑफ बड़ौदा?
बैंक बड़ौदा में थोड़ा सा गिरावट और आ सकता है रजत जी, एक सौ बयालीस की रेंज तक स्टॉक जा सकता है क्योंकि एक इंटरमीडिएट सपोर्ट है एक सौ छियालीस का और चार पाँच पॉइंट का और इसमें करेक्शन देखने को मिल सकता है। इसमें आ, मैं जी के दर्शकों को आ, Sell की ही रिकमेंड करूंगा। एक सौ चालीस की रेंज के टारगेट के लिए स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस लगाएं एक सौ इक्यावन का।
Hmm Punjab National Bank, Bank of India, कुछ और स्ट्रक्चर्स जहां पर आज दबाव है, दो परसेंट से ढाई परसेंट की गिरावट इन दोनों स्टॉक्स में देखने को मिल रही है, आपका व्यू?
पी एन बी में माइल्ड नेगेटिव है, लॉन्ग टर्म बेयरिश नहीं बोलेंगे, माइल्ड बेयरिश है। स्टॉक वन वन टू की रेंज तक जा सकता है और एक इंटरमीडिएट जो रेजिस्टेंस है वन वन नाइन का, उसका एक स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस लगा सकते हैं।
मैं इसलिए भी पूछ रहा था क्योंकि कल स्टेट बैंक ऑफ India के नतीजे आने, उससे पहले पीएसयू बास्केट जो है, पीएसयू बैंकिंग बास्केट, वहां पर दबाव ऑलरेडी बन चुका है। मेरे साथ अब विकास सोलंकी जुड़े निर्मल बैंग से। विकास जी नमस्कार सर, Nifty पे स्ट्रैटेजी बताएं।
जी मेरा Nifty पे अभी भी Buy रिकमेंड रहेगा, क्योंकि मुझे लग रहा है कि एटी फाइव फोर्टी और एटी फाइव सेवेंटी एक अच्छा खासा सपोर्ट जोन है यहाँ पे मार्केट को अभी भी। तो इस रेंज में जब भी आ रहा है तो वहाँ पे Buy कर सकते हैं। नीचे में एटी फाइव फोर्टी के आसपास का एक स्टॉप लॉस मेंटेन करके अपसाइड में eighty six seventy, eighty six sixty के आसपास के टारगेट यहाँ पे अभी भी आने के चांसेस।
चलिए पचासी चालीस का स्टॉप लॉस, छियासी सत्तर का टारगेट। एक स्टॉक जो एक्टिव होगा मार्केट।
जी अगर देखोगे इंट्राडे में भी रिलायंस इंफ्रा में एक अच्छा खासा एक मोमेंटम कैरी हो रहा है, तो मे बी ये मोमेंटम यहाँ से one five eighty eight, five ninety के आसपास एक अपसाइड कैरी कर सकता है। नीचे में फाइव सिक्सटी फोर के आसपास का एक स्टॉप लॉस मेंटेन करके इसमें Buy करके जा सकता है।
बहुत शुक्रिया। रिलायंस इंफ्रा पे आप बुलिश हैं, पाँच सौ अट्ठासी का टारगेट है, पाँच सौ चौंसठ का स्टॉप लॉस। जगदीश ठक्कर साहब आप जुड़े, मार्केट एक्सपर्ट हैं। जगदीश जी नमस्कार सर, पहले आप जब आपसे बात हुई थी तो आपने कहा था हायर लेवल्स पे रेजिस्टेंस फेस कर रहा है मार्केट, बिल्कुल वैसे ही हुआ, लेकिन ये अब इतना स्ट्रॉन्ग बिकवाली कल के अनुपात में नहीं है आज, तो क्या माने यहाँ से कुछ निचले स्तर से पुल बैक विजिबल है या फिर अभी टूट सकता है मार्केट?
मार्केट में मैंने कल आपको बताया था कि आठ हज़ार पाँच सौ का एक लेवल है जहां वो आज नहीं तो कल या हफ्ते दस दिन पंद्रह दिन में कभी भी जाने की कोशिश करेगा। लेकिन जिस तरह से खरीदारी विदेशी निवेशक की है, मुझे लगता है कि मार्केट को इतना जल्दी वो गिरने नहीं देंगे और हर गिरावट पे खरीदारी का जो सिलसिला है बिल्कुल बरकरार रहेगा। इसलिए पिछले दो दिन में गिरावट हमने जरूर देखी, लेकिन आज मार्केट फिर संभल गया और फिर से वो शायद खरीदारी हो, हो सकता है कि अपने जो इंस्टीट्यूशनल बायर्स है हमारे खुद के, वो भी शायद खरीदारी करते होंगे। तो आज का जो माहौल है थोड़ा सा उसका अलग है और अभी यूरोप जब खुला है तो मुझे लगता है कि वहाँ पे कोई ज्यादा मायूसी नहीं है। तो ऑल ये सबको देख के थोड़ी सी यहाँ पे रिकवरी या शॉर्ट कवर आज हो सकता है। इसका मतलब ये नहीं कि मार्केट दोबारा ऊपर की ओर जाएगा, लेकिन इंट्राडे शॉर्ट कवर जरूर आ सकता है।
आधे आधे फीसदी के गेंस के साथ यूरोपियन मार्केट्स खुलते हुए नजर आए हैं। स्टॉक बताएं सर, कौन किस स्टॉक पे आप व्यू पॉजिटिव रख के चल रहे हैं?
आ, मैं मैंने आइडिया को चूज किया है। कल आइडिया बहुत बुरी तरह पीट गया था। एक समाचार आए थे कि जिस तरह से वो रिस्ट्रक्चरिंग आदित्य बिरला नुवो की कर रहे हैं, उसमें काफी वो डीमर्ज करेंगे, ये करेंगे, वो करेंगे, काफी बातें आई थी। तो आदित्य बिरला नुवो के साथ काफी और शेयर जितने भी उसके जुड़े हुए हैं सब गिर गए थे। उसमें आइडिया का भी शरीक था। आइडिया के रिजल्ट खराब थे, लेकिन इतने खराब नहीं थे कि इसको इतनी ज्यादा बुरी तरह से पिटाई हुई। तो कल वो फिफ्टी टू वीक लो पे चला गया था। तो मैंने आज उसमें एक खरीदारी का कॉल दिया है। अगर आप उनका फिफ्टी टू वीक हाई देखेंगे तो वन सिक्सटी फाइव का है, यानी कि कम से कम यहाँ से almost it has reduce to fifty percent. तो यहाँ से थोड़ा सा ये रिट्रेसमेंट ऊपर की तरफ भी गिने तो कम से कम सौ जा सकता है, लेकिन इंट्राडे के हिसाब से करीब नाइन्टी सिक्स पॉइंट फिफ्टी के कब तो जा सकता है with stop loss of ninety four fifty.
बहुत शुक्रिया सर मेरे साथ जुड़ने के लिए। प्रदीप हॉटचंदानी जी जुड़े हैं प्रूडेंट ब्रोकिंग से। प्रदीप जी नमस्कार सर, आप सबसे पहले बताएं Nifty पे स्ट्रैटेजी, उसके बाद एक स्टॉक जो मार्केट पे बहुत स्ट्रांगली एक्यूमुलेट होगा निचले स्तर पर।
शुक्रिया। एक बड़ी अप मूव के बाद Nifty एक पिछले दस बारह सेशन से कंसोलिडेशन के फेज में और क्लियरली इस फेज में जो स्ट्रेटेजी वर्कआउट कर रही है वो Sell ऑन रैलीज और Buy ऑन डिप्स की है। अगर आप जुलाई एंड और अगस्त के बिगिनिंग में जो बॉटम बने थे उसको कनेक्ट करते हैं तो उसकी ट्रेंड लाइन सपोर्ट से ही आज मार्केट रिकवर हुआ है। तो हम उसी स्टॉप लॉस के साथ Nifty को Buy करना चाहेंगे। एटी फाइव फोर्टी सेवन का स्टॉप लॉस है और ऊपर की साइड में एटी सिक्स फोर्टी फाइव के आसपास अर्ली चार्ट पे रेजिस्टेंस आ रहा है, वो इमीडिएट टारगेट रहेगा। टी सी एस एक स्टॉक पे पसंदीदा रहेगी लॉन्ग साइड पे। यहाँ पे अर्ली चार्ट पे आज के सेशन में एक ब्रेकआउट देखने को मिल रहा है, तो यहाँ पे ट्वेंटी ट्वेंटी सिक्स सिक्सटी के स्टॉप लॉस और ट्वेंटी सेवन सेवेंटी फाइव के टारगेट से लॉन्ग पोजीशन इनिशिएट करने की एडवाइस है।
चलिए, बहुत शुक्रिया सर आपका मेरे साथ जुड़ने के लिए। पहले मैं Nifty स्ट्रैटेजी बता दूं जो अलग अलग जानकारों ने बताई है। कोई भी कॉल Sell नहीं निकल रही है सभी मार्केट्स की, सभी पे अप्रोच पॉजिटिव रख के चल रहे हैं। जगदीश जी मान रहे छियासी पच्चीस छू लेगा बाजार, निचले स्तर से एक रिकवरी मार्केट्स पे आ सकती है क्योंकि बहुत स्ट्रांगली पहले ही सेलिंग हो चुकी है। साथ ही साथ विकास सोलंकी मानते हैं निर्मल बैंग से कि छियासी सत्तर का टारगेट्स देखने को मिल सकते हैं ऊपरी स्तरों पर। यहाँ से निचले स्तर से एक पुल बैक साफ तौर पर विजिबल मार्केट्स पे है। यूरोपियन मार्केट्स की पॉजिटिव ओपनिंग हुई है। प्रूडेंट ब्रोकिंग मान रहा है कि छियासी पैंतालीस के लक्ष्य के लिए Nifty खरीदें, पचासी सैंतालीस का एक स्टॉप लॉस रखना होगा। और साथ ही आज के मेहमान हिमांशु शर्मा जी, इनका मानना है छियासी चालीस और स्टॉप लॉस पचासी चालीस। तो चारों कॉल्स जो है Nifty की वो प्लस आई हैं और यूरोपियन मार्केट्स की पॉजिटिव ओपनिंग हुई है, तो एक बाउंस बैक हो सकता है ड्यू हो मार्केट पे।